नमसकार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है शीर जंगल का राजा होता है वो अपने जंगल में सब को डरा कर रहता है शीर भयंकर और बलशाली होता है एक बिंच शहर का राजा जंगल में घूमने गया शीर ने देखा राजा हाथी पर आसल लगा कर बैठा है शीर की मन में भी हाथी पर आसल लगा कर बैठने का उपाय सुझा शीर ने जंगल की सभी जानवरों को बताया और आदेश दिया कि हाथी पर एक आसल लगाया जाए बस क्या था जट से आसल लग गया शेर उच्छल कर हाथी पर लगे आसन में जा बैठा हाथी जैसे ही आगे की ओर चलता है आसन हिल जाता है और शेर नीचे धराम से गिर जाता है शेर की टांग टूब गई शेर खड़ा होकर कहने लगा पैदल चलना ही ठीक लहता है इस कहानी की नैतिक शिक्षा यह है कि जिसका काम उसी को साजे शेर ने आदमी की नकल करनी चाहिए और परिनाम बलत साबित हुआ उसी की नेक शेर चाहिए जो ऑिक्राइब झाल टूब जाता है और शेर खड़ोगा है